Hi everyone, welcome to 11.2 KPS। वैदिक के लिए बिल्कुल तैयार हैं तो चलिए इस पूरी सीरीज़ में पहला बहुत सिंपल लेक्चर है, है ना, और शुरुआत में जो 15-20 वीडियोस हैं वो बिल्कुल बिगिनर्स लेवल पे है, तो आपको हर एक चीज़ समझ आएगा, कोई परेशानी नहीं है। हाँ, लेक्चर के बाद आप असाइनमेंट्स के लिए ज़रूर जो हमारा चैनल है वो ज़रूर देख लीजिएगा, जो टेलीग्राम चैनल है, तो असाइनमेंट्स, नोट्स, वो सारी चीज़ें अवेलेबल है। और वैदिक के लिए मैं आपको इंश्योर करता हूँ हर एक कॉन्सेप्ट उसमें है, तो कोई परेशानी नहीं आएगी, ठीक है। तो आप बिल्कुल इसको फॉलो करते रहिए। और भी चीज़ें ऐड की हमने इसमें, लाइक मैजिक मैथ्स एंड कुछ और भी डिफरेंट मेथड्स हैं, उसी लिस्ट में आखिरी तक जाएंगे तो मिल जाएगा। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं, बाकी बातें होते रहेंगी, ठीक है। ऑल द बेस्ट। चलिए देखिए, अभी मैं मेथड समझाता हूँ आपको और बहुत ध्यान से समझिएगा, क्योंकि एक बार आइडिया लग गया तो बड़ा काम आसान हो जाएगा और बहुत मैजिकल है, फिर बहुत मज़ा आने वाला है फिर, ठीक है। तो बच्चों के लिए तो खास करके बहुत एक्साइटिंग होता है, मतलब वो बहुत इंटरेस्ट लेना शुरू करते हैं फिर, है ना। तो अगर मान लो कि कहीं पे 12 को 11 से मल्टीप्लाई करना है, तो हम करने क्या वाले हैं, किसी भी नंबर को, किसी भी, अभी 2 डिजिट्स के नंबर, फिर 3 डिजिट्स के नंबर, उसको 11 से, फिर 1 1 1 से, फिर 1 1 1 1 से, वो सारी सीरीज हम एक साथ आपको समझाएंगे, है ना, अलग-अलग लेक्चर्स के माध्यम से, ठीक है। तो अगर ये मेथड है ऐसा, तो नॉर्मल तरीका क्या होता है, आप पहले इधर मल्टीप्लाई करोगे कि जैसे अगर नॉर्मल मेथड बताएं तो आप ऐसा करते हैं, ठीक है। तो वन इंटू टू टू, फिर वन इंटू वन वन, फिर वन इंटू टू टू, फिर वन इंटू वन वन, ऐसा करते हो आप, two two one three one, time लगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ठीक है, जो वैदिक का मेथड है वो ये करने को करेगा कि भाई 12 को मल्टीप्लाई करना है ना, तो 12 को मल्टीप्लाई करना है तो मतलब आपको क्या करना है, 12 को अलग हटा दीजिए, ऐसा, मतलब दोनों को सेपरेट करिए, दोनों को सेपरेट करिए, सेपरेट मतलब बस बीच में जगह दे दीजिए, तो ये 1 और 2, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है, इन दोनों को ऐड कर दीजिए, तो 2 प्लस 1, 2 प्लस 1 क्या आएगा, 3, बस यही आंसर है। समझ आई बात? मतलब उसको सेपरेट करना है, उसको बीच से क्या करना है, सेपरेट कर देना है, तो बीच में जगह बचेगा, तो किससे फील होगा वो, इन दोनों को ऐड करके लिख दीजिए, सिंपल कहानी है। अब जितने भी एग्जांपल्स ऐसा लिखते हैं, जैसे मान लो कि 14 को करना होता 11 से, तो 14 को 11 से करना है तो हम क्या करेंगे, 14 को अलग कर दिया थोड़ा सा, बीच में कौन सा आएगा नंबर, 14 को अलग कर दिया, ठीक है, बीच में जगह बचा, 4 प्लस 1, तो 4 प्लस 1 कितना होता है, 5। ये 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 क्या है, ये 4 प्लस 1 है। बड़े जल्दी सीखते हैं ये बच्चा जो है, बहुत जल्दी सीख लेगा और उसका भरोसा बढ़ता चला जाएगा इस चीज पे, इस मेथड पे, है ना, क्योंकि उसको एकदम मैजिकल लगता है और है भी, ठीक है। तो ये इस तरह से करते जाइए, और बाद में मैं प्रैक्टिस पेपर भी दे रहा हूं, तो वो भी साथ-साथ करते जाएंगे तो काम हो जाएगा।
तो कैसे लिखा, क्या लिखा, यहाँ तक पता लग रहा है। अब मान लो कुछ और बड़े नंबर लेते हैं कि मान लो 62 लेते हैं, इसको 11 से मल्टीप्लाई करना है, तो 62 को 11 से मल्टीप्लाई करना है। फिर से क्या करेंगे, 62 को अलग करेंगे, है ना मजेदार, 62 को बस ऐसा करना है और बीच में इन दोनों को ऐड करके लिखना है, ऐड करके, तो 6 प्लस टू कितना होगा, 8। सो ये आंसर हो गया। तो सिंपल बट इफेक्टिव, यही तो करना है, क्योंकि बच्चे में इंटरेस्ट डेवलप करना हमारा काम क्या है, बच्चों में इंटरेस्ट डेवलप हो जाए, वो इसको करने लग जाए, फिर तो उनका दिमाग अनलिमिटेड है, फिर वो कुछ भी कर जाएंगे, ठीक है। तो ये अभी मैंने टू डिजिट्स, टू डिजिट्स का नंबर था जिसको 11 से मल्टीप्लाई करना था वो बताया। तो इसके 10-12 क्वेश्चंस मैं एक्सरसाइज में दे रहा हूं, वो करवाइए, है ना, वो स्टूडेंट से करवाइए, वो बच्चे से करवाइए जिसका बड़ा फायदा निकल के आता है, ठीक है। तो यहां तक मेरे ख्याल से बातें समझ आ गई। तो इसके बाद फिर हम 3 डिजिट्स लेंगे, उसको 11 से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर 4 डिजिट्स लेंगे, उसको 11 से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर 2 डिजिट्स को 3 1 से, फिर 3 डिजिट्स को 3 1 से, ऐसे, ठीक है। फिर और बहुत सारे मेथड्स आने वाले हैं, तो आप समझ लीजिए। और बताना एक इंपॉर्टेंट तरीका होता है, बताना एक इंपॉर्टेंट तरीका होता है कि कैसे एकदम से इंटरेस्टिंग वे में वो समझ आए। बस इसको टू ट्वेल्व है, हटाया, जगह बचा, दोनों को ऐड करके लिख दिया, दैट्स ऑल। और ये अपना ट्रेडिशनल मेथड था, तो डिफरेंस भी समझ आ रहा है। अब इसी मेथड में अगर हम देखें कि मान लो होता है ऐसा कुछ कि भाई, आ, 56 होता और इंटू 11 करना होता, तब क्या करते, तब एक थोड़ा सा अलग पॉइंट आता है, बट वो बहुत कॉमन पॉइंट है और मैथमेटिकल एक स्टेप है वो। तो आपको फिर से वही करना है कि 5 और 6 को अलग करना था, तो 6 तो पक्के तौर पे यहाँ पे आ गया, अब ये 5 प्लस 6 हो गया, ठीक है, और यहाँ पे 5 आना चाहिए था, लेकिन 5 प्लस 6 11 होता है, तो हमें क्या करना है, 6 11 के लिए 1 लिख दिया और 1 को कैरी फॉरवर्ड, 1 को कैरी फॉरवर्ड करना है, 6 आ गया, 5 प्लस 6 11 होता है, तो 1 इधर आ गया, 1 कैरी फॉरवर्ड हो गया, तो यहाँ पे क्या आएगा 6। कैसे आया 6, 5 प्लस 1, ठीक है। सो जो आंसर होना चाहिए 6 1 6, exactly on the same pattern. अगर मैं कहता 74 इंटू 11, फिर से वही 7 4 होना चाहिए था, बीच में 7 प्लस 4 होना चाहिए, तो 4 7 प्लस 4 11, 1 1 आगे कैरी फॉरवर्ड हो, so this is the answer. तो मुझे पूरी उम्मीद है आपको चीज़ें समझ आएगी और आप एक बार थॉरली देख लीजिएगा, एक एक करके आप उसको ख़त्म करते जाइए, बट एक बार आप ज़रूर गो थ्रू हो जाइएगा उस पूरे प्लेलिस्ट के, वीडियो के साइड में ही आपको प्लेलिस्ट दिख जाता है, है ना। तो कंप्लीट वैदिक हमने डाला है, कंप्लीट मतलब जो प्रीमियम जो हो सकता है वैदिक कोर्स, वो हमने बनाया। तो आपसे बस इतनी गुजारिश हमारी रहेगी कि प्लीज़ शेयर लाइक ज़रूर करिएगा अगर आपको लगता है कि भाई मैंने मेहनत की है, पूरी टीम ने मेहनत की है, ये रिकॉर्डिंग है, फिर बिहाइंड द कैमरा बहुत सारी चीज़ें होती है, है ना। तो इतना रिक्वेस्ट तो हम ज़रूर कर सकते हैं आपसे कि भाई शेयर ज़रूर करिए, लाइक ज़रूर करिए एंड कमेंट ज़रूर लिखिए, मतलब वो हमारे लिए बहुत कुछ है, ठीक है। एंड अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर आगे मिलते हैं आपसे और पढ़ते रहिए, ठीक है, ओके।